हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel student help Hindi में। दोस्तों, आज के इस video में हम लोग बात करेंगे Pt Sundarlal Sharma Open University के द्वारा जो आपका जुलाई से जून का सत्र होता है उसका ऑनलाइन एडमिशन का डेट यहाँ पे जारी कर दिया गया है और डेट के साथ में ही यहाँ पे कुछ दिशा निर्देश के बारे में भी जानकारी दी गई है। तो हम लोग इस video में इसी के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऐसे ही कॉलेज के लेटेस्ट अपडेट को डेली इस चैनल पे लाते रहते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके सत्र जुलाई से जून 2021-22 का जो एडमिशन है उसके बारे में यहाँ पे एक अधिसूचना जारी कर दिया गया है। इस अधिसूचना में यही बताया गया है कि जो आपका एडमिशन है वो टोटली यहाँ पे ऑनलाइन माध्यम से होने वाला है। डेट के बारे में बात करें तो जो आपका स्टार्ट डेट है वो है आपका 1 जुलाई सुबह 9 बजे से यहाँ पे आपका जो ऑनलाइन एडमिशन का प्रोसेस है वो यहाँ पे चालू हो जाएगा। एंड डेट के बारे में बात करें यानी कि आपका यहाँ पे जो ऑनलाइन एडमिशन का डेट है वो कब खत्म होगा, तो ये है आपका 30 सितंबर को रात 12 बजे से पहले तक आपको यहाँ पे ऑनलाइन एडमिशन का प्रोसेस जो है वो यहाँ पे कंप्लीट कर देना है। यहाँ पे बात करें कौन-कौन से पाठ्यक्रम है तो उसका भी लिस्ट यहाँ पे दिया हुआ है। इस पीडीएफ को आप यहाँ पे Official Website से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पे जो ऑनलाइन आवेदन भरने हेतु दिशा निर्देश दिए गए हैं उनके बारे में। तो इसमें आप पहला पॉइंट में देख सकते हैं कि आपका जो ऑनलाइन माध्यम से जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको यहाँ पे Official Website से भरना है। वहाँ पे आपको एक ऑनलाइन एडमिशन करके लिंक मिल जाएगा। ये अभी वेबसाइट पे नहीं है, जब आपका 1 जुलाई से एडमिशन स्टार्ट हो जाएगा तब आपको वहाँ पे लिंक अपीयर होने लगेगा। तो उसके बारे में भी आपको वीडियो इस चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे दूसरे पॉइंट के बारे में। तो दूसरे पॉइंट में यही लिखा गया है कि जब आप यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तो उससे पहले आपको यहाँ पे निर्देश को सावधानी पूर्वक पढ़ लेना है। यहाँ पे आपको एक निर्देश पुस्तिका यानी कि प्रोस्पेक्टस मिल जाएगा, तो आप यहाँ पे Official Website से डाउनलोड कर सकते हैं। ये आप अभी भी कर सकते हैं, ये वेबसाइट पे अभी भी उपलब्ध है, ठीक है। उस टाइम भी आप कर सकते हैं जब यहाँ पे आप ऑनलाइन एडमिशन के लिए अप्लाई करने लगेंगे। अब बात कर लेते हैं तीसरे पॉइंट के बारे में। तो तीसरे पॉइंट में यही लिखा गया है कि जब आप यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तो आपको यहाँ पे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जिनको यहाँ पे स्कैन करके अपलोड करना पड़ेगा, तो उन सभी के बारे में यहाँ पे जानकारी दी गई है, जिसमें आपका है सबसे पहले टेंथ का रिजल्ट, उसके बाद है आपके लास्ट पास ईयर वाले जो मार्कशीट रहेंगे उनका, जैसे आप सेकंड में हो तो आपको यहाँ पे फर्स्ट ईयर का मार्कशीट अपलोड करना पड़ेगा, थर्ड में हो तो आपको यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड ईयर का मार्कशीट को अपलोड करना पड़ेगा। उसके बाद आता है यहाँ पे पात्रता प्रमाण पत्र, उसके बाद है आपका प्रवजन प्रमाण पत्र, उसके बाद है चालान प्रति। इन सभी का साइज जो है वो आपको 200 के बी तक का ही रखना है, उससे ज़्यादा का यहाँ पे नहीं रहना चाहिए। उसके बाद आता है आपका यहाँ पे पासपोर्ट साइज कलर फोटो, जिसका साइज यहाँ पे 50 के बी रहना चाहिए। उसके बाद आता है आपका हस्ताक्षर यानी कि आपका साइन, जिसका साइज यहाँ पे बीस के बी रहना चाहिए। तो आपको ये सब डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पे अपने साथ रखना है। तो अब बात कर लेते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में। तो फोर्थ पॉइंट में यही लिखा गया है कि जब आप यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तो आपको जो अपना नाम है वो हिंदी में लिखना है, आपके पिता का नाम भी हिंदी में लिखना है, अपनी माता का नाम भी यहाँ पे हिंदी में लिखना है, क्योंकि यहाँ पे जो आपका नाम रहेगा उसी के आधार पे यहाँ पे जो आपका प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप जब अपना नाम लिखे तो वहाँ पे हिंदी में लिखे, इंग्लिश में ना लिखे, ठीक है। अब बात करें फिफ्थ पॉइंट के बारे में, तो फिफ्थ पॉइंट में यही लिखा गया है कि जब आप यहाँ पे अपना प्रवेश फॉर्म भरेंगे तो आपको जो समस्त जानकारी यानी कि आपका पाठ्यक्रम विवरण, अध्ययन केंद्र और विषय आदि को आपको यहाँ पे सावधानी पूर्वक भरना है, क्योंकि यहाँ पे वो चेंज नहीं होता है। और आपको जो आपके आवश्यक दस्तावेज हैं यानी कि जो आपका फ़ोटो और आपका साइन है उसको यहाँ पे अनिवार्य रूप से अपलोड करें, क्योंकि यहाँ पे ये सब नहीं रहेंगे तो आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा। अब बात करें सिक्स्थ और सेवेंथ पॉइंट के बारे में, तो ये आपका जो फॉर्म का पेमेंट है उसके बारे में है, तो इसको आप खुद से पढ़ सकते हैं। यहाँ पे यही बताया गया है कि आपको पेमेंट कैसे करना है। और जब भी आप यहाँ पे पेमेंट करें तो एक बात का ध्यान रखें कि उसका जो रिसिप्ट रहता है उसको आप यहाँ पे प्रिंट करा के रख लें, ठीक है। वो आपको यहाँ पे जब फॉर्म भरेंगे तो उसमें आपको यहाँ पे ज़रूरत पड़ सकता है। अब बात करें एट्थ पॉइंट के बारे में, तो इसमें यही लिखा गया है कि ऑनलाइन शुल्क जब आप यहाँ पे जमा कर देंगे तो उसके बाद आपको प्रवेश फॉर्म का जो स्लिप है उसको पास अपने पास सुरक्षित रखना है, उसका ज़रूरत आपको फ्यूचर में पड़ सकता है। अब बात करें नाइन्थ पॉइंट के बारे में, तो इसमें यही लिखा गया है कि जब आप यहाँ पे अपना फॉर्म भर देंगे, शुल्क को भी जमा कर देंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे आठ से दस दिन के बाद एक मैसेज आएगा आपके दिए गए मोबाइल नंबर पे, जिसको आप यहाँ पे फॉर्म भरते टाइम एंटर किए हो कि आपका जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली एक्सेप्ट किया गया है या फिर नहीं। अगर आपका यहाँ पे पेमेंट नहीं हुआ रहेगा या फिर कोई भी यहाँ पे दिक्कत होगा तो आपको वहाँ पे एसएमएस करके बता दिया जाएगा कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट किया गया है या फिर नहीं किया गया है, ठीक है। और जो दसवां और आखिरी पॉइंट है उसके बारे में बात करें तो उसमें यही लिखा गया है कि एक जुलाई से आपका तीस सितंबर तक जो ऑनलाइन प्रोसेस है वो यहाँ पे चालू रहेगा, तो आप यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म को भर सकते हैं। तो इस नोटिस में बस इतना ही कुछ था, इसको आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। अगर आपके मन में किसी प्रकार का कन्फ्यूजन या फिर डाउट है इस वीडियो को लेके या फिर इस नोटिस को लेके, तो आप उसको कमेंट में बता सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, और सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल नहीं भूलना, ताकि आपको ऐसे वीडियोज़ के लेटेस्ट अपडेट नोटिफिकेशन के द्वारा मिलते रहें।